शाजापुर शहर में यातायात व्यवस्था को सुधारना एक बड़ी चुनौती है, लेकिन हम जल्द ही नगर पालिका के अधिकारी और जनप्रतिनिधियों के साथ मिलकर इसे व्यवस्थित करने की दिशा में काम करेंगे। यह कहना है शाजापुर जिले के पुलिस अधीक्षक पंकज श्रीवास्तव का khabarbaan NEWS के मैनेजिंग एडिटर अजय शर्मा से खास बातचीत करते हुए एसपी पंकज श्रीवास्तव ने आपराधिक गतिविधि और सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वालों पर नकेल कसने की बात भी कही।
नमस्कार, मैं हूं अजय शर्मा और स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम वन टू वन में। मेरे साथ आज चर्चा करने को मौजूद हैं शाजापुर जिला पुलिस अधीक्षक पंकज श्रीवास्तव। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में। मैं आपको बता दूं कि पंकज श्रीवास्तव साहब की यह एसपी के रूप में शाजापुर में दूसरी पद स्थापना है। इसके पहले वे बुरहानपुर में जनवरी 19 में अपनी सेवाएं दे चुके हैं। साथ ही इंदौर में बतौर एडिशनल एसपी ट्रैफिक के रूप में वे शहर की यातायात व्यवस्था को सुधार चुके हैं और एक सफलता उन्होंने इसमें हासिल की थी। आज हम शाजापुर जिले को लेकर के उनसे चर्चा करेंगे, क्या कुछ उन्होंने प्लान किया है यहाँ से अपराध को खत्म करने के लिए और शहर की यातायात व्यवस्था को सुधारने के लिए। सर, सब बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद, धन्यवाद अजय जी।
सर, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि करीब करीब चार महीने आपको यहाँ पर सेवा देते देते हो गए हैं, किस दृष्टि से देखते हैं आप शाजापुर शहर को और जिले को?
शाजापुर शहर मूलतः कृषि आधारित यहाँ की अर्थव्यवस्था है और चूँकि ये शहर पूरा एबी रोड पर स्थित है तो इसलिए यातायात की काफ़ी समस्या यहाँ पर अभी पिछले चार महीने में देखने में आई है। और एक मूल कारण इसका ये भी है कि जो बाईपास है, ज़्यादातर जो सारंगपुर का या मक्सी का हम देखते हैं कि बाईपास तैयार हो गया है और जो भारी वाहन है, जितना भी हैवी ट्रैफिक है, वो शहर के बाहर से चलना शुरू हो गया है। इस समय, इस साल जैसा कि आपको ज्ञात है, बहुत अधिक बारिश भी हुई है, तो बारिश की वजह से भी रोड की स्थितियाँ ख़राब हैं। तो वर्तमान में एक बड़ी चुनौती है इस तरह के कंडीशंस के अंदर इतने हैवी ट्रैफिक को शहर के मध्य से निकालना।
अ, सर, आप पूर्व में जब इंदौर में रहे तो बतौर एडिशनल एसपी आपने वहाँ की यातायात व्यवस्था को सुधारा है, एक लंबा अनुभव है आपको। शहर की आपने जैसी कि बात की कि यहाँ का जो हाईवे है वहाँ से बड़े वाहन निकलते हैं। कुछ दिनों पहले एक युवक की इसी दौरान एक हादसे में मौत हुई है, तो आप भी चूंकि जब अपना ऑफिस आते हैं तो उसी रास्ते से आते हैं, क्या अपने जो ऊपर स्तर के जो अधिकारी हैं, जनप्रतिनिधि, उस उन्होंने आपने इस तरह की कोई चर्चा की, ऐसे सुधार कार्य की?
नहीं, इसमें मैंने बताया कि ये जो मार्ग है, ये चूँकि हाईवे का मार्ग है, एबी रोड का मार्ग है और इसमें इतना भारी ट्रैफिक गुजरता है।
लेकिन शहर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कई तंग गलियां हैं, जैसे अगर आप नई सड़क क्षेत्र देखें या सोमवारिया देखें, वहाँ भी जो पूर्व में यहाँ पे जो अधिकारी रहे उन्होंने एक व्यवस्था बनाई थी वन वे की, लेकिन स्थानांतरण के साथ में वह व्यवस्थाएं भी ठप सी हो गई। क्या शहर के अंदर यातायात व्यवस्था सुधरे, इसको लेकर के कोई पहल की आपने?
अभी हम लोगों ने पिछले दिनों जो स्थितियाँ थीं उसका आकलन किया था और इसमें ये प्रयास किया था कि शहर के जो पुराने लोग हैं, शहर के बारे में जिनकी जानकारियाँ हैं, उस तरह से एक यातायात समिति ज़्यादातर जगह में रहती है, तो उनके अनुभव के आधार पर, उनके सुझाव के आधार पर कुछ व्यवस्था इस तरह की बनाएँ। लेकिन अभी इसमें कुछ ठोस रूप से पहल हो नहीं पाई है और <clears throat> बीच में कुछ त्योहारों का भी लगातार सीजन चलता रहा। त्योहारों के कारण भी बहुत सारे ऐसे सार्वजनिक जो त्यौहार होते हैं, जैसे गणेश उत्सव था, मुहर्रम था, पिछले दिनों खत्म हुआ, अभी दुर्गा उत्सव चल रहा है, दशहरे का भी पर्व आने वाला है, तो उसमें भी शाम के समय कई जगह पंडाल होता है, गरबे होते हैं, तो उससे भी यातायात प्रभावित होता है। तो ये सारी चीज़ें हमारा जो त्योहारों का सीज़न है और उस तरह से जिस तरह से यातायात अव्यवस्थित होता है, लेकिन उसी चीज़ के बीच से निकालना पड़ता है। बाकी जो शहर की स्थिति है, ये आपकी बात सही है कि बहुत सारे सकरे मार्ग हैं और बहुत सारी पार्किंग की प्रॉपर व्यवस्था नहीं है, इस कारण से यातायात बाधित होता है। उसको नगर पालिका के साथ मिलकर और एक ऐसा प्लान जब तक तैयार ना हो जिसमें कि गाड़ियों को प्रॉपर पार्किंग की प्लेस मिले और उसमें कुछ जो व्यापारी वर्ग है उनका भी सहयोग मिले, क्योंकि बहुत सारी समस्या जो टेम्परेरी अतिक्रमण होता है उससे भी मौजूद होती है। ये सिर्फ शाजापुर की समस्या नहीं है, ये हर इस मतलब इस स्तर का जो शहर है, जैसे इंदौर तो खैर एक बड़ा शहर है, उसकी अपनी जो समस्याएँ हैं यातायात को लेके वो बिल्कुल डिफरेंट हैं, लेकिन शाजापुर और शाजापुर से जो इस तरह की आबादी के जो शहर हैं वहाँ की जो समस्याएँ हैं वही समस्या शाजापुर में भी हैं और उसका समाधान तात्कालिक तौर पर इतनी जल्दी संभव नहीं है, वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग के हिसाब से ही उसको सुधारा जा सकता है।
सर, आपने पर्वों की बात की, यहाँ पर तीज त्यौहार बड़े उत्साह के साथ मनाए जाते हैं, लेकिन जो असामाजिक तत्व हैं लगातार उन्हें बिगाड़ने का प्रयास करते हैं। और हालांकि पिछले दिनों में ये देखा भी गया है कि जब गणेश उत्सव था तो जिस दिन से गणेश जी बैठे थे उसी दिन क्षेत्र के मीरकला बाजार में एक विवाद खड़ा हुआ था। हालांकि पुलिस ने समय रहते उसे दबा दिया था, उसको मामला ठंडा कर दिया। उसके बाद जब नाल साहब की जब सवारी निकली थी उस दौरान भी, तो आखिर कहाँ चूक हुई? क्योंकि पुलिस लगातार मीटिंग करती है, बैठक करती है, जायजा लेती है, उसके बावजूद इस तरह के विवाद होना कहाँ चूक लगती है आपको?
इसमें कई बार मैंने देखा यह है कि सामान्य तौर पर जब मिक्स पॉपुलेशन है जिन मोहल्लों में, तो वहाँ पर एक जो साधारण अपराध भी होता है, जैसा जो आपने उसका जिक्र किया, पहली घटना हुई थी वो दुर्घटना से शुरू हुई थी, लेकिन दुर्घटना में जो पीड़ित था और जो आरोपी था वो अलग अलग समुदाय के थे, तो उसको लेके फिर वो लोगों में आक्रोशित होना और उस तरह के नई बातें पैदा होना, वो सारी चीज़ें हुई थी।
जी।
लेकिन पुलिस की तत्परता से की गई कार्रवाई से, आरोपी को गिरफ्तार करने से फिर वो चीज़ें आगे नहीं बढ़ पाई थी। <clears throat> और इसी तरह से चूँकि जो सार्वजनिक त्यौहार हैं उसमें बहुत सारे तत्व ऐसे भी जुड़ जाते हैं जो कि उतने जिम्मेदार नहीं होते हैं, तो उनके द्वारा कई बार छोटी-छोटी बातों को मुद्दा बना के इस तरह का प्रयास किया जाता है कि माहौल को बिगाड़ा जाए। पुलिस का प्रयास रहता है हमेशा दोनों समुदायों को बुला के, हम लोगों ने शांति समिति की बैठक भी हमेशा की, दोनों समुदाय के जो जिम्मेदार लोग हैं उनको भी लगातार बुलाया, बहुत सारी चीज़ों को इन्फोर्स भी किया जिससे कि व्यवस्था बने, यानी कि कोई भी जुलूस निकल रहा है तो उसकी परमिशन किन शर्तों पर दी जाएगी, उनका यथा संभव पालन भी कराया गया। कुछ जगह उल्लंघन हुआ, उसमें प्रकरण भी हम लोगों ने दर्ज किए हैं। धारा 144 के तहत बहुत सारे आदेश डीएम महोदय के द्वारा निकाले गए। एक दो जगह पर यहाँ उनका उल्लंघन हुआ, वहाँ एक सौ अट्ठासी के तहत कार्रवाई भी की है। तो जितना भी हमारे पास वैधानिक अधिकार हैं और जितने हमारे पास बल के द्वारा जो फोर्स लगाकर और चीज़ों को व्यवस्थित किया जा सकता है, उसका पूरा प्रयास किया। इसके बावजूद एक दो जगह में कुछ तत्व ऐसे होते हैं जो कि गड़बड़ पैदा करते हैं, तो उनके ऊपर नज़र रखी जा रही है और अगर घटना हो जाती है तो उसके बाद तत्काल उनके खिलाफ कार्रवाई करना, ये चीज़ की गई है।
अ, सर, मैं आपको बताऊँ कि जब यहाँ पर जो पूर्व में जो पुलिस के अधिकारी थे उन्होंने एक पहल शुरू की थी कि इस तरह के पर्व जब भी हों तो वे स्थानीय तौर पर मोहल्लों में जो युवक हैं उनकी एक कमेटी बनाते थे और उनसे फीडबैक लेते थे। क्या इस तरह की कोई आपके आगे की पहल रहेगी आगामी त्योहारों को लेकर? क्योंकि दशहरा है, नवमी का चल समारोह निकलेगा, तो उस दौरान शहर की शांति भंग ना हो उसको लेकर के क्या कुछ उपाय किए जाएंगे?
इसमें मैंने जून माह में जब ज्वाइन किया था शाजापुर में, तत्काल ही सभी थाना क्षेत्रों में सद्भाव समितियाँ बना दी थी और उस सद्भाव समिति का उद्देश्य यही था जो आपने बताया कि मोहल्ले के हिसाब से या गांव, ग्रामीण क्षेत्र में एक गांव में या दो तीन गांवों को मिला के भिन्न भिन्न समुदाय के लोगों को उसमें शामिल करके, और ऐसा कि उसमें सिर्फ त्यौहार के समय ही नहीं, लगातार पुलिस उनके संपर्क में रहे, ये उसका उद्देश्य था। जब भी कोई पुलिस कर्मचारी जाता है, नॉर्मली जो अभी जो समितियां काम कर रही हैं, खासकर जैसे शांति समिति एक काम करती है, नगर रक्षा ग्राम रक्षा समिति काम करती है, इन सभी लोगों को जब बुलाते हैं तो किसी पर्टिकुलर स्थान पर या तो थाने में या फिर अपना जिला मुख्यालय में या थाना मुख्यालय में बुलाया जाता है। सद्भाव समिति का उद्देश्य यह था कि वो अपने गांव में ही रहे, किसी पुलिस अधिकारी जब वहाँ जाए तो उन लोगों को शॉर्ट नोटिस पर सूचित कर दे आधे एक घंटे के अंदर कि हम यहाँ पर हैं, जितने लोग मौजूद रहें, जो उपलब्ध रहें, उनकी एक मीटिंग कर ले, जिससे कि सतत संपर्क बना रहे। उससे ये आजकल चूँकि मोबाइल का ज़माना है, गाँव-गाँव में लोगों के पास मोबाइल है, नेटवर्क है, तो वो दिक्कत नहीं रह गई कि सूचना का आदान प्रदान एक समस्या है। केवल दिक्कत यह है कि विश्वास की, आपसी विश्वास की जो बात है, वो अगर पर्टिकुलरली विश्वास अगर एक दूसरे के ऊपर कायम है तो सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें जो कि अफवाह फैलने से या चीज़ों को गलत स्वरूप में पेश करने से पैदा होती हैं, वो रोकी जा सकती हैं। तो इसी उद्देश्य से सद्भाव समिति बनाई गई थी कि अगर पुलिस का उसमें बीट के जो कर्मचारी हैं उनका सतत संपर्क रहेगा तो कोई भी मैटर अगर आता है जिस बात को लेकर फुसफुसाहट होती है तो तत्काल पुलिस की जानकारी में आ जाएगा और वो उसको सही रूप में अपना आगे उसको गलत दिशा में जाने से रोक सकता है। तो इसको लेके जो गठित की गई हैं, इसका काफ़ी पिछले त्योहारों में देखने को भी मिला, इसका प्रभाव भी देखने को मिला और अमूमन पूरे ज़िले में बहुत शांतिपूर्ण हुआ, एक दो अपवाद को छोड़कर बाकी सारी चीज़ें, सारी त्यौहार अभी बहुत अच्छे से हुए और मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले दिनों में भी सभी समुदाय के लोग सद्भाव से इसको मनाएंगे।
अ, सर, आपने संदेश और सोशल media का जिक्र किया है, तो अभी पिछले दिनों पुलिस विभाग ने रेलवे स्टेशन पे एक जो मॉक ड्रिल किया था, जिसमें पूरा सुनियोजित ढंग से एक पुलिस ने जो एक मॉक ड्रिल की थी, लेकिन उसमें देखा गया था कि उसी को सोशल media पर एक अफवाह के तौर पर फैला दिया गया था, जिसमें शहर में कई एक भय का माहौल पैदा हो गया था।
ऐसी कई घटनाएँ हैं जो एक छोटा सा विवाद रहता है लेकिन सोशल media पे उसे बड़ा चढ़ाकर दिखा दिया जाता है। तो क्या साइबर सेल की मदद से इस तरह के जो अफवाहें फैलाई जाती हैं उनको किस तरह से आप एक चुनौती मानते हैं?
इसमें जो भी हमारी संज्ञान में आता है कि कोई इरादतन जानबूझकर गलत अफवाह को फैला रहा है, उसके खिलाफ प्रकरण दर्ज करते हैं। एक दो मामले इसमें हमने दर्ज भी किए हैं। और जो मॉक ड्रिल वाला मामला है उसमें कुछ कन्फ्यूजन भी रहा होगा। हालाँकि 10 बजे का हमने समय रखा था मॉक ड्रिल का और नौ सवा नौ बजे के करीब सभी media ग्रुप्स में उस बात को बता दिया था कि 10 से 12 के बीच मॉक ड्रिल की जाएगी। लेकिन हुआ क्या होगा कि media के अलावा भी जो लोग रेलवे स्टेशन में मौजूद थे उन्होंने अपने मोबाइल से, आजकल चूँकि मोबाइल हर आदमी के पास रहता है उसमें वीडियो भी बन जाता है, तो वीडियो के साथ कोई खबर भेजी जाती है तो लोगों को लगता है कि ये प्रमाणिक खबर है और उसको फिर उन्होंने आगे फॉरवर्ड कर दिया बिना उसको वेरीफाई किए। तो इस वजह से वो सर्कुलेट होता रहा। और इवन मेरे पास शाम को कई जगह से वेरिफिकेशन के लिए फ़ोन आए, भोपाल के media से भी आए कि वो इस तरह का आपके कोई आतंकवादी पकड़े गए हैं। इवन मुझे लगता है कि हमारे इंट डिपार्टमेंट में भी इस तरह की सूचना हो गई थी, फिर मैंने क्लैरिफाई किया उसको। तो इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं सोशल media के आजकल ज़माने में, क्योंकि लोग वेरीफाई नहीं करते, कोई भी मैसेज मिलता है तो उसको तुरंत आगे फॉरवर्ड कर लेते हैं और फिर एक बार फॉरवर्ड होने के बाद वो कितने लोगों तक जाता है तो वो उसका कोई हिसाब किताब नहीं रहता। तो इस चीज़ में बस मैंने जैसा बताया कि हमारे द्वारा एक सौ चवालीस के तहत इसमें भी प्रतिबंधात्मक आदेश जारी कराया गया है कलेक्टर महोदय के माध्यम से, और उसका कोई इरादतन उल्लंघन करता है ऐसा प्रकरण सामने आता है तो उसमें तत्काल एक सौ अट्ठासी की कार्रवाई की जाती है।
अ, सर, अ, शहर में सुरक्षा की दृष्टि से कई जगह कैमरे लगाए गए हैं लेकिन फिर भी एक अनहोनी हो जाती है। ऐसे में पुलिस विभाग तो वो जो फुटेज होते हैं उनको कैप्चर करके संज्ञान में ले लेता है, लेकिन अगर एक आम इंसान अगर उनको देखना चाहे किसी के घर के बाहर अगर इस तरह की घटना कुछ होती है तो क्या प्रोसेस है कि एक आम आदमी पुलिस की सहायता से उन फुटेज को देख सकता है?
उसमें अगर पर्टिकुलरली आपको किसी स्थान का, जगह का चाहिए तो आप सूचना के अधिकार के तहत वो प्राप्त कर सकते हैं, और बाकी अगर आपको सिर्फ देखना है, वेरीफाई करना है तो आप आवेदन करके और जो हमारे पास उपलब्ध है फुटेज सीसीटीवी कंट्रोल रूम में उसमें दिखाया जा सकता है।
सर, एक अंतिम सवाल, जिले में अगर पूरे ज- अभी हम जैसे शहर की बात करते हैं, जिले में अ, अति संवेदनशील इसे माना जाता है। तीज त्यौहार पे हमने चर्चा कर चुके इस तरह की घटनाएँ होती है। अगर हम फोर्स की बात करें तो क्या पर्याप्त बल नहीं है श- अ, पुलिस विभाग के पास जो इस तरह की घटनाएँ होती हैं?
नहीं, घटनाएँ पूरी तरह से घटनाओं को रोक पाना तो किसी भी मतलब समाज में, किसी भी देश काल में संभव नहीं हुआ है। घटनाएँ तो बीच क्योंकि जैसे समाज में बहुत सारे लोग कानून को पालन करने वाले हैं, बहुत सारे कुछ तत्व ऐसे भी होते हैं जो कि कानून का उल्लंघन करते हैं। तो पूरी तरह से घटना ना हो ऐसी स्थिति तो मतलब एक आदर्श स्थिति होगी, वो तो प्राप्त कर पाना संभव नहीं है। और पुलिस बल जितना है हम तो उसको पर्याप्त ही मानते हैं, क्योंकि बाकी जैसे जनसंख्या की स्थिति के हिसाब से और जो प्रकार विभिन्न प्रकार के अपराध जो नए नए घटित हो रहे हैं, उसके हिसाब से पुलिस बल की और पुलिस बल में ऐसे बल की जो कि एक्सपर्ट हो इस तरह की घटनाओं के लिए, उसकी आवश्यकता तो लगातार बनी रहती है। इसी वजह से लगातार हम लोगों के यहाँ ट्रेनिंग के प्रोग्राम्स और वो सारी चीज़ें अपने को अपग्रेड करने के लिए चलती रहती हैं। लेकिन फिर भी जितना बल हमारे पास मौजूद है, जितने अधिकारी मौजूद हैं, उनके हिसाब से जो बेहतर बेहतर व्यवस्था है वो बनाने का प्रयास किया जा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ में शाजापुर जिला पुलिस अधीक्षक पंकज श्रीवास्तव, जिन्होंने यातायात को लेकर के कहा कि एक चुनौती तो है कि इस चुनौती से भी हम शासन स्तर पर और शहर के जो जनप्रतिनिधि उनसे बैठ करके चर्चा करके इसे जल्द ही इसका निकाल किया जाएगा। साथ ही साथ शहर में जो अपराध की स्थिति उसे भी अंकुश लगाया जा रहा है और निश्चित तौर पर आने वाले समय में अपराध में और कमी आएगी। कैमरा पर्सन सचिन वर्मा के साथ और मेरे सहयोगी आकाश शर्मा के साथ अजय शर्मा, khabarbaan news.